हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द पेनाल्टीज। जैसा कि आप सब जानते हैं कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर जो कि आज की लास्ट डेट थी INCOME TAX RETURN फाइल करने की, मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों ने अपना INCOME TAX RETURN फाइल कर लिया होगा। बट स्टिल अगर अभी भी कोई वेट कर रहा है या अभी किसी प्रॉब्लम की वजह से, lot of lack of information की वजह से, या जैसा कि हम सब लोगों ने बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स फेस की हैं जो कि पोर्टल की वजह से थी कि हम अपना रिटर्न फाइल नहीं कर पाए हैं, तो आपको ये जानकारी होना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप आज के बाद कभी भी अपना रिटर्न फाइल करते हो तो आपको कितनी पेनाल्टी बियर करनी पड़ेगी। At the end of the video मैं आपको एक ऐसी ट्रिक भी बताऊंगा जिससे आप अपनी पेनाल्टी को बचा सकते हैं। तो ध्यान से इस वीडियो को पूरा अच्छे से सुनिएगा और लास्ट तक देखिएगा। आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन 234F ऑफ द INCOME TAX ACT। मैं हूं सीए Devendra Raheja। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने लव वंस के पास ज़रूर से शेयर करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि किस तरीके से हमें पेनाल्टीज़ को समझना होगा। देखिए, बहुत सिंपल सी बात है कि जैसा कि आप सब जान रहे हो कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर लास्ट डेट थी हमारा रिटर्न फाइल करने की। अगर हम लोगों ने अपना रिटर्न टाइमली फाइल कर दिया होगा तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर अपना रिटर्न हमने थर्टी फर्स्ट दिसंबर जो कि आज लास्ट डेट है अगर हमने फाइल नहीं किया है तो हमको तीन महीने का और टाइम मिल रहा है। अभी थर्टी फर्स्ट मार्च तक हमारे पास लास्ट डेट है अपना रिटर्न फाइल करने का फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2021। अगर हमने थर्टी फर्स्ट मार्च तक अपना रिटर्न फाइल नहीं किया तो उसके बाद हमारा INCOME TAX RETURN फाइल नहीं हो पाएगा। तो ध्यान रखिएगा कि अगले तीन महीने के अंदर अंदर आप अपना रिटर्न ज़रूर से फाइल कर दीजिए अगर आपने अपना रिटर्न फाइल नहीं किया है। बट हाँ, कितनी लेट फीस आपको पे करनी पड़ेगी तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपके लिए जो लेट फीस होगी वो होगी फाइव थाउजेंड रुपीज़। आपके रिटर्न पे फाइव थाउजेंड की लेट फीस होगी। मैं आपको बता दूं कि इससे पहले जो लेट फीस होती थी वो टेन थाउजेंड होती थी, बट इस फाइनेंशियल ईयर से उस लेट फीस को फिफ्टी परसेंट रिड्यूस कर दिया गया है और अब आपकी जो लेट फीस होगी वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ होगी। बट अगर आपकी इनकम फाइव लाख रुपीज़ से कम है, दैट मीन्स हम टोटल इनकम की बात कर रहे हैं, अगर आपकी टोटल इनकम पाँच लाख रुपए से कम है तब उस केस में आपकी जो लेट फीस होगी वो केवल वन थाउजेंड रुपीज़ होगी। पर याद रखिएगा, टोटल इनकम का मतलब क्या? टोटल इनकम का मतलब आपकी टोटल इनकम का मतलब क्या है, सम-, अच्छे से समझिएगा कि आप जो भी इनकम कमाते हो उस इनकम से आप एटी सी के डिडक्शंस, एटी डी के डिडक्शंस या जो भी डिडक्शंस आपके ऊपर एप्लीकेबल हैं उनको रिड्यूस करने के बाद जो इनकम बचेगी वो इनकम अगर आपकी पाँच लाख से कम है तो आपको पेनाल्टी केवल वन थाउजेंड रुपीज़ की देनी पड़ेगी। पर याद रखिएगा, अगर कोई टैक्स भी बनता है तो टैक्स में इंटरेस्ट जो लगेगा वो अलग लगेगा, बट जो आईटीआर फाइल करने की लेट फीस है वो होगी वन थाउजेंड रुपीज़। इसके अलावा अगर आपकी टोटल इनकम two lakh fifty thousand rupees से भी कम है, यानी कि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से भी कम है, तब उस केस में आपको कोई भी लेट फीस नहीं पे करनी पड़ेगी। ये सारे रिटर्न जो अब आप फाइल करोगे ये एक तरीके के बिलेटेड रिटर्न होंगे, यानी कि ड्यू डेट के बाद आप रिटर्न फाइल कर रहे हो।
At the end of the video मैंने आपसे ये भी कहा था कि मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपनी लेट फीस को अवॉइड कर सकते हो, बचा सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना होगा, जो कि आज लास्ट डेट है, आप जैसे भी जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है उसके बेसिस पे आप अपना रिटर्न फाइल कर दीजिए और इसके बाद कल या जब भी आपके पास इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो जाएगी थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पहले आप दोबारा से अपने रिटर्न को रिवाइज़ कर लीजिएगा। अगर आप ऐसा करते हो तो आपको कोई भी लेट फीस नहीं पे करनी पड़ेगी, क्योंकि जो आप रिवाइज़ करते हो वो आज की डेट के ही बेसिस पे रिवीजन माना जाएगा, यानी कि जो आज आप रिटर्न फाइल कर रहे हो उसी को ही रिप्लेस करेगा। तो ये मान लिया जाएगा कि आपने रिटर्न टाइम से फाइल किया था बट आपके उस पर कुछ करेक्शन करने थे तो इसलिए आपने उसको बाद में किया है। तो इससे आपकी लेट फीस भी बच जाएगी और आपका टाइमली इन्फॉर्मेशन भी शेयर हो जाएगी जो कि आपको गवर्नमेंट को शेयर करनी पड़ेगी। Thank you for watching this video. Have a nice day.